इस क्लास में आप लोगों को हम क्लास ट्वेल्व की सामान्य हिंदी विषय के अंतर्गत संपूर्ण hindi kavya sahitya के विकास के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को बताने जा रहे हैं। सभी विद्यार्थियों को पता है कि उनका पेपर 16 फरवरी को शुरू है। तो 16 फरवरी को जो भी आपको हिंदी विषय का पेपर देखने को मिलेगा, उसमें पाँच क्वेश्चन आप लोगों को काव्य साहित्य के विकास के देखने को मिलेंगे। तो हमने संपूर्ण काव्य साहित्य के विकास के अंतर्गत 25 प्रश्नों को लिया है इस क्लास में। यदि इस क्लास को कर लेते हो तो बोर्ड एग्जाम में आपको प्रश्न यहीं से देखने को मिलेगा। तो सभी विद्यार्थी भाई क्लास को अंत तक करेंगे और क्लास को लाइक जरूर कर देंगे और आगे की क्लासों का नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए बिना समय लॉस किए हुए शुरू करते हैं अपनी क्लास को। तो मेरा पहला प्रश्न भैया कि कामायनी में सर्गों की संख्या कितनी है? सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए कि जो कामायनी है वो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक महाकाव्य है, जिसमें जो सर्गों की संख्या है वो आपकी पंद्रह है। सर्गों की संख्या कितनी है? पंद्रह है। और कामायनी जो है वो जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित एक महाकाव्य है, याद रहेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला question very very most important, Vaidehi Vanvas के रचयिता कौन है भैया? चार ऑप्शन है, मैथिली शरण गुप्त, महादेवी वर्मा, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। यानी वैदेही वनवास के जो रचयिता हैं वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं, याद रखिएगा। Very very most important question है। अगला जो क्वेश्चन है वो है तीसरा सप्तक का प्रकाशन वर्ष क्या है? आपको बता दें कि जो पहला तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष या तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष की बात करें तो वो 1943 है और दूसरे सप्तक के प्रकाशन की बात करें तो 1951 है और तीसरे की अगर बात करें तो उन्नीस सौ उनसठ है। कितना है? उन्नीस सौ उनसठ। और चौथे तार सप्तक के प्रकाशन की बात करें तो उन्नीस सौ उन्यासी है। ये चारों तार सप्तक के प्रकाशन वर्ष याद कर लीजिए, एक क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में हर साल आता है। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया था तीसरा सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है वो कितना है, तो ऑप्शन नंबर जो सेकंड है वो आपका सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सेकंड क्या है? उन्नीस सौ उनसठ। तो दूसरे, तीसरे तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनसठ है, दूसरे का उन्नीस सौ इक्यावन, पहले का उन्नीस सौ तैंतालीस और चौथे का उन्नीस सौ उन्यासी। ये याद रखिएगा, चारों क्वेश्चन एक जरूर आएगा। अगला क्वेश्चन है, सुमित्रा नंदन पंत को साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था। आपको हम बताना चाहेंगे कि जो सुमित्रा नंदन पंत थे इनको साहित्य अकादमी का जो पुरस्कार था वो कला और बूढ़ा चांद पर मिला था, ठीक है। और जो लोकायतन यहाँ पर लिखा है, लोकायतन, लोकायतन पर इनको सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार मिला था। कौन सा पुरस्कार मिला था? सोवियत लैंड नेहरू पुरस्कार। और यहाँ पर जो चिदम्बरा है ये भी पूछा जाता है, तो सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ का पुरस्कार मिला था। ये जरूर याद कर लीजिएगा कि सुमित्रा नंदन पंत को चिदम्बरा पर भारतीय ज्ञानपीठ का पुरस्कार मिला था।
प्रबल संभावना है ऐसे क्वेश्चनों के आने की। अगला क्वेश्चन है कि रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन सी है? परशुराम की प्रतीक्षा, ऐसा कोई घर आपने देखा है, पृथ्वी पुत्र, उसके बाद है स्वर्ण किरण। इसमें आपको बताना है कि रामधारी सिंह दिनकर की रचना कौन है? तो रामधारी सिंह दिनकर की रचना है परशुराम की प्रतीक्षा। ये सभी लोग याद कर लीजिएगा, very very most important question है। उसके बाद दूसरी रचना है ऐसा कोई घर आपने देखा है, ये जो रचना है वो आपकी अज्ञेय जी की रचना है। किसकी रचना है? अज्ञेय जी की रचना है। और जो पृथ्वी पुत्र है वो डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना है। किसकी है? डॉक्टर वासुदेव शरण अग्रवाल की रचना है। और स्वर्ण किरण ये किसकी रचना है? ये है सुमित्रा नंदन पंत। किसकी रचना है? सुमित्रा नंदन पंत की रचना है। ये भी तीनों रचनाएं आपको आनी चाहिए। और परशुराम की प्रतीक्षा किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की रचना है भाई, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं आज के क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है कि तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष, अभी नहीं मैंने कहा ना कि तार सप्तक का जो प्रकाशन वर्ष है याद रखिएगा 1943 है, ठीक है ना, अच्छे से याद रखिएगा। और दूसरे तार सप्तक का उन्नीस सौ इक्यावन, तीसरे का उन्नीस सौ उनसठ और चौथे का उन्नीस सौ उन्यासी, ठीक है ना। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन के। और अगला क्वेश्चन है कि प्रिय प्रवास महाकाव्य के रचयिता हैं कौन है भैया? प्रिय प्रवास महाकाव्य के रचयिता कौन है? आप सभी को बताना है। Option number one Ramdhari Singh Dinkar, Jaishankar Prasad, Jagannath Ratnakar, Ayodhya Singh Upadhyay Hariaudh. आपको ये बताना है कि जो प्रिय प्रवास है इस महाकाव्य के रचयिता कौन है। सभी विद्यार्थियों को पता है प्रिय प्रवास महाकाव्य के जो रचयिता हैं वो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध जी हैं, ठीक है। Very very most important question है। आज की क्लास का अगला क्वेश्चन, झरना के रचयिता, सभी विद्यार्थियों को पता होना चाहिए झरना आंसू, इसके रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी हैं। अगला क्वेश्चन है ज्ञानाश्रयी भक्ति शाखा के प्रतिनिधि कवि कौन है? तो आपको बता दें कि ज्ञानाश्रयी भक्ति शाखा के जो प्रतिनिधि कवि हैं वो आपके हैं कबीरदास। कौन है? Kabirdas. Very very most important question है, सभी विद्यार्थियों को आना चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ आदिकाल का है? आदिकाल का कौन सा ग्रंथ है? आदिकाल का यहाँ पर जो ग्रंथ है वो आपका है बीसल देव रासो। निम्नलिखित में से कौन सा ग्रंथ जो है आदिकाल का है? बीसल देव रासो, ठीक है। तो इस तरीके से ये प्रश्न भी आप सभी लोग अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा। बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। तो अगला क्वेश्चन है भैया, कामायनी रचना है। कामायनी रचना है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की, महादेवी वर्मा की, जयशंकर प्रसाद की, मोहन अवस्थी की। तो ये प्रश्न सभी विद्यार्थियों को आता होगा। मैं पूरी उम्मीद के साथ कह सकता हूँ कि कामायनी मैंने कई बार बताया है कि ये जयशंकर जयशंकर प्रसाद की रचना है, ठीक है ना। आगे चलिए बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए बीज वपन नाम किसने दिया भैया? Very very most important question. Hindi sahitya के आदिकाल के लिए बीज वपन काल जो नाम है वो किसने नाम दिया है, किसने दिया है? रामचंद्र शुक्ल ने, राम कुमार वर्मा ने, आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी ने, डॉक्टर नगेंद्र ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका है आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने हिंदी साहित्य के आदिकाल के लिए बीज वपन नाम दिया है। आज की क्लास का अगला क्वेश्चन भैया कि अष्टछाप कवियों के का संबंध है भक्ति काल की किस शाखा से? तो आपको बताना चाहेंगे कि अष्टछाप के कवियों का संबंध भक्ति काल की कृष्ण भक्ति शाखा से है। किस शाखा से? कृष्ण भक्ति शाखा से है। Very very most important question है ये। और अगला क्वेश्चन है कि कितनी नावों में कितनी बार काव्यकृत है? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की है, हरिवंश राय बच्चन की है, गिरिजा कुमार माथुर की, सुमित्रा नंदन पंत की है। तो ये भी सभी विद्यार्थियों को प्रश्न आता होगा इसका उत्तर कि कितनी नाव में कितनी बार काव्यकृत किसकी है भैया? सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की यह रचना है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के जिस काल को रीत काल नाम दिया है उसे श्रृंगार काल नाम दिया है, किसने दिया है? आचार्य विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने, मिश्र बंधु ने, डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, डॉक्टर रामाशंकर शुक्ल रसाल ने। तो आपको बताना चाहेंगे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो मिश्र बंधु है, ठीक है। मतलब रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के जिस काल को रीत काल नाम दिया है उसे श्रृंगार काल का नाम दिया है मिश्र बंधु। उम्मीद है कि आप सभी लोग ये क्वेश्चन जानते रहेंगे। बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर, ठीक है ना। अगला question very very most important question कि भक्ति काल आंदोलन का श्रेय जाता है किसको जाता है भैया? भक्ति काल आंदोलन का श्रेय जाता है रामानुजाचार्य को जाता है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा रामानुजाचार्य। अगला क्वेश्चन है कि प्रयोगवाद को नई कविता की संज्ञा किसने दी है? तो प्रयोगवाद को नई कविता की संज्ञा अज्ञेय जी ने दी है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो आपको ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। आज के क्लास का अगला प्रश्न देखते हैं कि चिंतामणि के कवि कौन है? रीति सिद्ध वर्ग के, रीत मुक्त वर्ग के, रीत रहित वर्ग के, रीत बद्ध वर्ग के। तो जो चिंतामणि कवि हैं वो रीत बद्ध वर्ग के कवि हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आगे बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है हिंदी का प्रथम कवि किसे माना जाता है भाई? गोरखनाथ को, चंद्रबरदाई को, जगनिक को और सरहप्पा को। तो हिंदी का जो प्रथम कवि है वो सरहप्पा को माना जाता है और ये प्रश्न भी सभी विद्यार्थियों के जुबान पर रटा होना चाहिए। आज की क्लास का अगला क्वेश्चन कि मुकरिया रचना किसकी है भैया? मधुकर कवि की, कुशल राम की, अमीर खुसरो की, भट्ट केदार की। तो आपको बता दें कि जो मुकरिया रचना है वो भैया अमीर खुसरो की है। किसकी है?
अमीर खुसरो की ये रचना है। तो ये प्रश्न भी आप सभी को याद रखना है। तो बढ़ते हैं आज की क्लास के अगले क्वेश्चन की ओर। अभी मैंने आप सभी लोगों को बताया है कि जो कामायनी रचना है वो जयशंकर प्रसाद की है, यानी जयशंकर प्रसाद जी ने कामायनी रचना को रचित किया है। अब पूछा गया कि कामायनी किस युग की रचना है, आपसे पूछा गया कामायनी किस युग की रचना है, तो आपको बताना है कि छायावादी युग की रचना है। कामायनी किस युग की रचना है? छायावादी युग की रचना है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युग का है? आपको ये बताना है कि कौन जो है प्रगतिवादी युग का कवि है। तो यहाँ पर जो अग्रदास लिखा है इसे अग्रवाल कर लीजिएगा, ठीक है। केदारनाथ अग्रवाल जी हैं, प्रगतिवादी युग के कवि हैं, ठीक है। निम्नलिखित कवियों में से कौन प्रगतिवादी युग का है? तो केदारनाथ अग्रवाल जी हैं, बाकी कोई नहीं इसमें। तो इस क्वेश्चन का right answer option number one हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, देखिए फिर रिपीट हुआ, तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष। मैंने अभी बताया तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष 1943 है, इसे भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग की रचना नहीं है, तो द्विवेदी युग की कौन सी रचना ऐसी जो नहीं है, और यही मैं आपसे आपको होमवर्क दे रहा हूँ। इस क्लास का जो होमवर्क है वो यही है कि द्विवेदी युग की रचना कौन सी नहीं है। इसका उत्तर हमें कमेंट बॉक्स में आप सभी लोग बताइएगा। आज की क्लास का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी कृति महाकाव्य नहीं है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, अभी कल की क्लास में मैंने लिया था, तो मैंने बताया था कि रामचरितमानस, साकेत, पद्मावत ये सारे महाकाव्य हैं, यामा का छोड़कर यामा महाकाव्य नहीं है। तो आज की क्लास में मैंने आप लोगों को हिंदी विषय के 25 महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस कर दिया यहाँ पर, और मेरी पूरी उम्मीद है कि यहाँ से आप लोगों को बोर्ड एग्जाम में प्रश्न देखने को जरूर मिलेंगे। तो सभी विद्यार्थी इन प्रश्नों को जरूर तैयार कर लें। फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में हम मिलते हैं आगे के प्रश्नों के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।